सब्सक्राइब करें madhavncertclasses को शिक्षा जगत से जुड़े कोई भी नोटिफिकेशन एवं अपनी तैयारी को आसान और हमेशा कुछ नया सीखने के लिए।
तो प्रिय छात्रों, यदि आप क्लास टेंथ या फिर ट्वेल्थ में हैं और बोर्ड परीक्षा 2022 में देने वाले हैं तो ये ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास बनने वाले हैं। मैं ऐसे दो ट्रिक आपको बताने वाले हैं, अगर सिर्फ आप फॉलो करते हैं तो आप भी बन सकते हैं टॉपर। और कैसे पेपर आता है, पेपर कैसा आएगा, मैं ये चीज़ भी आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। सारा चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से आपको ध्यान से समझना है कि आपका प्रश्न पैटर्न और सिलेबस समझकर ही तैयारी शुरू करें।
यहाँ पे यहाँ पे देखिएगा
अगर दोस्तों अगर अभी तक आप तैयारी कर रहे हैं या पढ़ रहे हैं तो आपको कैसे स्टार्ट करना है, कैसे शुरू करना है कि अब से आप कैसे पढ़ रहे हैं, तो प्रश्न का पैटर्न और सिलेबस समझकर ही तैयारी कर शुरू करें। और क्वेश्चन बैंक जरूर देखिए। प्रिय छात्रों, मैं बता दूं, क्वेश्चन बैंक देखने से आपको ये पता चलेगा कि एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से पीछे यानी प्रीवियस ईयर में पूछा गया है और इस बार किस तरह के क्वेश्चन आएगा। तो चलिए इसके साथ में और कुछ आपको बताने वाले हैं, बहुत ही खास बताने वाले हैं। ये वीडियो आपको पूरी तरह से टॉपर बना के ही Board exam पेपर कैसा आएगा बिल्कुल सटीक जानकारी बताऊंगा मैं।
ही छोड़ेगा।
और एग्जाम से पहले अगर ये आप देख कर जाते हैं और एग्जाम में बस ये फॉलो करते हैं, अपनी तैयारी में ये लागू करते हैं जो मैं अभी बताने वाले हैं, तो यार मैं आप नहीं आप खुद बोल सकते हैं कि नहीं मैं अच्छे अंक ला सकते हैं। तो मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूँगा कि पेपर प्रश्न का तरीका क्या होगा। तो सबसे पहले पहला प्रश्न हम आपसे पूछना चाहेंगे कि आपने अपने दम से पढ़ाई की है या फिर अध्यापक से के दम से। तो प्रिय छात्रों, आपका जवाब होगा या तो अपने दम पर या फिर शिक्षक के दम से, दम पे। तो प्रिय छात्रों, मैं बता दूं कि कभी भी आप टीचर यानी इस अध्यापक के दम पर तैयारी ना करें, बल्कि अपने दम पे करें। और अपनी बारे में क्या होगा, ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन रहेगा, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन रहेगा, लॉन्ग टाइप क्वेश्चन रहेगा।
प्रश्न का तरीका सोचिए।
तो मैं यहाँ पे आपको समझा दूं कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन जो है आपके प्रीवियस ईयर यानी जो पूछा गया उससे काफ़ी क्वेश्चन आपको रहता है, हर साल ऐसा देखा गया, ये मेरा एक्सपेरिमेंट बताता है और आप ये क्वेश्चन बैंक देखकर मिला सकते हैं। तो अगर आप टॉपर बनना चाहते हैं तो क्वेश्चन बैंक का जरूर देखिए, एक बार आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जरूर देखिए। अच्छे विद्यार्थी का यही पहचान होता है, वो पूरा बैक ईयर का क्वेश्चन को अच्छी तरह से पढ़ लेता है, फिर वो सिलेबस के अनुसार जिस सिलेबस जिस अनुसार से कहता है कि इस चैप्टर से अधिक अधिक पूछा जाएगा तो वो उस तरह से पढ़ता है। तो इसी तरह से आपको भी पढ़ना है तो आप बेटर नंबर ला सकते हैं अपने एग्जाम में। और वही क्वेश्चन पढ़े जो कि बार बार रिपीट हुआ है, अधिकांश तक उस क्वेश्चन पर ध्यान दें। और क्वेश्चन बैंक से आप चाहे तो अच्छे नंबर।
तो यहाँ
और पे जैसे कि आप आपको यहाँ पे समझ रहे होंगे प्रश्न कैसे आएंगे, नए प्रश्न बिल्कुल नहीं आएंगे, जो रिपीट है वही पढ़े। तो प्रिय छात्रों, मैं ये इसलिए समझा रहा हूँ आपको कि क्योंकि इस बार भी आपको लॉकडाउन की वजह से जो है उस तरह से पढ़ाई नहीं हो पाया है, तो इस तरह से आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन है, जो रिपीटेशन है, वो काफ़ी आपको पूछा जाएगा। और आपको बता दूं, ये नहीं कि आपको सिर्फ रिपीट वाले क्वेश्चन ही पढ़ना है, बल्कि आपको अदर क्वेश्चन भी पढ़ना है जो कि मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, या फिर अदर कहीं भी क्लास करते हैं तो वहाँ से आप पढ़ रहे हैं, लेकिन आप रिपीट वाले क्वेश्चन को ज़्यादा ध्यान से देखें और अलग क्वेश्चन को भी देखें। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप केवल रिपीट वाले क्वेश्चन को ही देखें।
और सबसे इम्पोर्टेंट मैं आपको ये बता दूं कि आप लोग के पढ़ने का तरीका जो है बिल्कुल तरह से गलत है। तो पढ़ते वक्त किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस या फिर ऐसा चीज़ जो कि आपको डिस्टर्ब कर सकता है उसे अपने कमरे से बाहर रखें, उससे दूर रहे। प्लीज़ दोस्तों, ये सबसे पहला आपका ज़रूरी है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी तैयारी बहुत बिल्कुल तरह से पुअर हो जाएगा। और आपके पास समय जो अब देखा जाए तो आपके पास ओनली फॉर ओनली ओनली एक सौ दस डे यानी एक सौ दस दिन बचा हुआ, यानी आपको मुश्किल से तीन से साढ़े तीन यानी चार मंथ तक बचा हुआ। तो ऐसे में अपनी तैयारी को काफ़ी मजबूत आप में यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट आपको याद रखना है कि हर घंटे जब भी आप पढ़ने बैठते हैं तो जब भी पढ़ते हैं तो आप 45 मिनट यानी एक घंटा पढ़ने के बीच में आपको 45 मिनट के बीच में आपको पंद्रह से दस से पंद्रह मिनट आपको यहाँ पे क्या करना है, ब्रेक लेना है, यानी आपको रुकना है और आपको थोड़ा सा एक गिलास पानी लेना है।
कर सकते हैं।
और पढ़ते वक्त आप पानी जरूर रखें। पानी पीने से है दिमाग आपको पता होगा कि पंद्रह परसेंट जो है फास्ट हो जाता है, तो इसलिए पानी ज़रूर रखें। और हो सके तो हर यहाँ पे हर घंटे के बाद आप अपनी पानी यूज पढ़ते हैं तो केवल इसलिए मत पढ़ो कि परीक्षा के लिए याद करना, बल्कि इसलिए पढ़ो कि आपको कुछ नया सीखने की मिलेगा, सीखने को मिलेगा।
यदि करें।
तो दोस्तों मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि अगर पढ़ना चाहते हैं तो परीक्षा में टॉपर बनना कोई खास बात नहीं है, टॉपर बनना नहीं है। आप अपने लाइफ में टॉपर बनना बनना सीखिए, कैसे लाइफ में आप टॉपर बनेंगे इस बात को सोचिए और ऐसे पढ़िए कि केवल याद ना हो बल्कि आप कुछ नए सीखेंगे। इस उमंग के साथ पढ़िए कि आपको कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो जैसे कि आप किसी का किसी का इंतजार करते हैं अच्छे वे सर्विस से, उसी तरह से आपको पढ़ना है। तो बस ये था आज के वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक बनता है, लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह की जानकारी आपको इस चैनल से देते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट।